नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। मित्रों, ये एट एच पी का पंपिंग सेट Diesel Engine है, जो कि एक नदी किनारे खड़ा था और वहाँ पर नदी में बाढ़ आने के कारण ये पूरी तरह से रेत से ढक गया था। तो ये देख लीजिएगा, अभी भी रेत है, ये काफ़ी धो चुका है और ये इसमें वाटर पंप के अंदर भी काफ़ी रेत भरी हुई है। तो अब हम इसको खोलेंगे तो इसमें देखना है कि क्या-क्या नुकसान हुए हैं। आप बने रहिएगा वीडियो पर। वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। तो ये धोने के बाद हमने इसका ये लुब्रिकेटिंग ऑयल निकाल दिया। ये देखिए, ये काफ़ी ये पानी, ये बीच में काला काला ऑयल है और ये पानी निकला है इसके अंदर। अब इसको धीरे धीरे सभी को खोलेंगे। पहले एयर खोलते हैं, देखते हैं कि हेड के अंदर कितनी रेत पहुंची है। साइलेंसर वाला बैंड भी खोल लेंगे। ये देखिए, ये यहाँ से पानी निकला है। ये देख लीजिएगा, पानी निकल रहा है हेड में से। और ये यहाँ तक तो अभी साफ़ है। एयर खोल कर देखते हैं। ये एयर को हम खोल लेंगे। ये देखिए, ये पूरी तरह से रेत से भरा हुआ है एयर क्लीनर। अगर एयर क्लीनर ना होता तो ये सारी रेत जो है पिस्टन के ऊपर या हेड में पहुंच जाती है। देखिए, ये काफ़ी हम रेत इसमें से निकाल रहे हैं। इसका मोबिल तो ख़राब हो ही चुका है, जबकि ये नया मोबिल डालकर ही सिंचाई के लिए लगाया गया था। साइलेंसर भी क्लीन है, लेकिन यहाँ साफ़ है। अब इंजन को खोलेंगे। ये देखिए, ऊपर भी, यहाँ भी थोड़े से ये अवशेष आए हैं गंदगी के, लेकिन ये बारीक है। यहाँ हम इसको खोल लेंगे, रॉकर बॉक्स को खोलकर इसकी सफाई करेंगे। ये देखिए, ये मिट्टी भरी हुई है यहाँ। हेड को भी खोलकर एक बार साफ़ करेंगे। पिस्टन को चेक करते हैं कि पिस्टन के ऊपर रेत तो नहीं पहुंची है। तो ये खोलना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि रेत अगर पिस्टन के ऊपर होगी तो लाइनर पिस्टन इसमें डाला गया था तो ये ख़राब हो जाएगा। लेकिन ये हमने खोल कर चेक किया है तो यहाँ पर इसमें रेत या गंदगी नहीं है और पिस्टन भी आराम से घूम रहा है, लेकिन ये थोड़ा लाइनर पर जंग आ गई है तो उसको साफ़ कर देंगे। साफ़ करने के बाद ही इसको फिट करेंगे। ये देखिए, ये काफ़ी गंदगी यहाँ लग गई है कार्बन के साथ। उस कार्बन को भी हटा देंगे। ये यहाँ से पंप खोल लेंगे क्योंकि इधर की हमें ये प्लेट भी खोलनी होगी, पंप प्लेट, जिसके खोलने से हम अंदर हाथ डालकर सफाई भी कर लेंगे। इसको हमने खोल दिया है और अंदर काफ़ी पानी और गंदगी आ गई थी तो उसको सफाई कर लेंगे। पहले पिस्टन को साफ़ कर लेते हैं। यहाँ भी हम देखेंगे क्योंकि यहाँ भी चांस होते हैं रेत वगैरह आ जाने के, तो ये थोड़ी बहुत यहाँ पर मिस्टेक है। ये देखिए सामने ये गंदगी पहुँच गई है, तो इसको भी हम यहाँ से अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। बाकी हम इसका कुछ नहीं खोलेंगे। हेड को हम साफ़ कर लेंगे एक बार। ये देखिए हेड के अंदर ये थोड़ी बहुत गंदगी पहुँची है। ये देख लीजिएगा, ये वाल पर चिपका हुआ है, ये गंदगी थोड़ा सी मिट्टी चिपकी हुई है। अब हेड को क्लीन कर लेंगे, वाल को साफ़ करके दोबारा से लगाएंगे। दोनों वालों को अच्छी तरह से साफ़ करेंगे हम। हेड को क्लीन करेंगे क्योंकि अब गैसकट तो दूसरा लगाएंगे ही। हेड को जितने भी ये ख़राब है, चिपका हुआ है गैसकेट, उसको निकाल देंगे। फ़िल्टर के अंदर चेक करेंगे कि पानी वगैरह तो इसमें पहुंचा ही होगा ज़रूर, क्योंकि टंकी में काफ़ी पानी भर चुका था। तो ये देख लीजिएगा, ये ये काफ़ी इसके अंदर पहले से भी गंदगी थी और ये पानी इसमें से काफ़ी पानी निकला है। तो इसकी ये फ़िल्टर जाली भी हम दूसरी चेंज करेंगे।
ये हमने इसको साफ़ कर लिया है फ़िल्टर को। फ़िल्टर को साफ़ करके हम ये नई जाली लगा करके फिट कर कर रख देंगे। ये जो छोटी रबड़ वाला सिरा है नीचे ले जाएंगे और ये चौड़ी रबड़ वाला सिरा ऊपर रखेंगे फ़िल्टर जाली का। यहाँ पर रबड़ रिंग चेक कर लेंगे, ख़राब होगा तो दूसरा भी लगा सकते हैं, लेकिन ये सही है। ऊपर से वाशर लगाकर इसका ये दस नंबर का बोल्ट होता है नट, इसको लगाकर परफेक्ट बिल्कुल सेंटर में कस देंगे। हमने हेड को देख लीजिएगा क्लीन कर लिया है, ये एमरी से हमने इसकी सफाई की है। तो इसको क्लीन करके हमने एमरी से बाल ग्राइंड किए हैं, तो ये सीट मैच हो गई है। देख लीजिएगा यहाँ पर हमने इस तरह से एमरी लगाई है और एक बार दिखा देते हैं हम आपको यहाँ। और इसको इस तरह से पेचकस की मदद से हमने इसको घुमा घुमा कर ग्राइंड किया है। इस तरह से हमने दोनों बालों को ग्राइंड कर लिया था, लेकिन अब हमने ये बारीक एमरी लगाकर भी इसको पॉलिश किया है सीटों को, ताकि हमारा हेड बाद में लीकेज ना कर सके। तो ये इंजन दोबारा से रिफ्रेश किया जा रहा है। ये देख लीजिएगा बिल्कुल वाल्व क्लीन हो गए हैं और सीटें परफेक्ट हैं। ये देख लीजिएगा बिल्कुल परफेक्ट सीट बैठ चुकी हैं। यहाँ पर लुब्रिकेटिंग ऑयल लगाकर सीटों पर और हम बालों पर भी लुब्रिकेटिंग ऑयल लगा लेंगे और इनको रीसेट कर देंगे। एक पाने की मदद से दोनों बालों को नीचे दबाते हुए हमने इसमें स्प्रिंग भी नए लगाए हैं, क्योंकि वो स्प्रिंग पे जंग आ चुकी थी। तो ये देख लीजिएगा, ये हमने हेड को बिल्कुल इंजन को अंदर से क्लीन कर लिया है, साफ़ सफाई सभी जगह से ओके कर ली है। यहाँ देख लीजिएगा पिस्टन भी हमने बिल्कुल लाइनर पिस्टन क्लीन कर लिए हैं, साफ़ कर लिए हैं। ये हमने गियर टापा खोल कर भी इसकी सफाई की है और अब सभी सामान अच्छी तरह से धो करके हम फिटिंग करना शुरू करेंगे। यहाँ पर गैसकेट लगाने के लिए पहले हम ग्रीस लगा लेते हैं, गैसकेट बॉन्ड भी लगा सकते हैं, लेकिन इस समय हम ग्रीस लगाकर गैसकेट लगाएंगे। इस तरह से गैसकेट को बैठा लेंगे अच्छी तरह से। पचानवे एम एम का ये Diesel Engine है। थोड़ा सा लुब्रिकेटिंग ऑयल पिस्टन पर डालकर, क्योंकि हमें चिकनाई मिल सके शुरू से ही। तो ये देख लीजिएगा, यहाँ पर हमने लुब्रिकेटिंग ऑयल डाल लिया है पिस्टन के ऊपर। हेड हमारा क्लीन है, कंप्लीट है। तो अब हेड को फिट करेंगे। ये चार हेड नटों के थ्रू टाइट कर लेंगे, अच्छी तरह से इनको टाइट करेंगे। अब पुश रोड लगाकर रॉकर बॉक्स लगा देंगे। अच्छी तरह से चारों नट टाइट कर लेंगे। पैकिंग भी हमने इसमें दूसरी नई लगा दी है। टैपिट चेक कर लेंगे, यहाँ ढीले टाइट तो नहीं है। थोड़ा सा टैपिट सेट कर लेंगे, ना ढीला रखेंगे और ना ही ज़्यादा टाइट रखेंगे। दोनों वाल टैपिट अच्छी तरह से हम चेक कर लेंगे। हल्की हल्की प्ले हम इनमें छोड़ देंगे। अब ये गेयर टापा, गेयर गरारी वगैरह हमने सफाई करके गेयर बॉक्स भी लगा दिया है। सभी नट इसमें लगाकर अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे। ये सिंगल होल प्लेट लगाकर टाइट करेंगे। एक पीछे धागा लगाकर इस बोल्ट को कर देंगे। ये प्लेट लगा लेंगे हम, pump plate, plate pump bracket भी बोलते हैं इसको। सभी नट अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे।
अब ये लुब्रिकेटिंग ऑयल डाल देंगे, क्योंकि इस समय नया उपलब्ध नहीं हो पाया है, तो ये ट्रैक्टर का निकला हुआ ही लुब्रिकेटिंग ऑयल इसमें डाला गया है। पंप को कसे कस देंगे यहाँ। एयर निकाल कर ये हमने नया पाइप लगाया है जो ख़राब हो चुका था। अब ये देखिए हमने तेल को चालू कर लिया है पंप के थ्रू। अब ये प्रेशर पाइप हम कस देंगे। यहाँ तक तेल आ गया है, नोजल का प्रेशर पाइप भी कस देंगे उन्नीस नंबर की चाबी से। काफ़ी तेज़ धूप होने के कारण थोड़ा वीडियो ब्लर हो गई है, तो इसके लिए क्षमा चाहेंगे। अब अच्छी तरह से नोज़ल का पाइप टाइट कर लेंगे, प्रेशर पाइप। इंजन को हमने स्टार्ट कर दिया है, इंजन बिल्कुल परफेक्ट हालत में आ गया है। दोस्तों यहाँ पर काफ़ी ब्लर हो गई है वीडियो, ये देख लीजिएगा, धूप के कारण या कोई कैमरे में प्रॉब्लम आ गई थी। तो ये इंजन बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है, धुआं वगैरह नहीं है। तो नमस्कार मित्रों, ये वीडियो।